नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। कांग्रेस में गांधी परिवार के खिलाफ जो बगावत शुरू हुई है वो अब खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। अब धीरे-धीरे जो बागी गुट के नेता हैं वो खुलकर सामने आने लगे हैं। पहले कपिल सिब्बल ने जितिन प्रसाद के मुद्दे पर कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के उन नीतियों की आलोचना की जिसके तहत अगर उनके नेतृत्व के खिलाफ अगर कोई आवाज उठाता है तो फिर कांग्रेस के कुछ नेता उन लोगों के पीछे पड़ जाते हैं। जितिन प्रसाद के साथ जो हुआ था उत्तर प्रदेश में, डिस्ट्रिक्ट Congress कमेटी ने उनके खिलाफ जो फतवा जारी किया था, उसके बाद कपिल सिब्बल ने खुलकर जितिन प्रसाद का साथ देना सही समझा और राहुल गांधी और फिर सोनिया गांधी के खिलाफ ऐसी बातें बोली, जिसके बाद कपिल सिब्बल को लेकर यह चर्चा तेज हो गई कि अब कांग्रेस वो छोड़ने वाले हैं। कुछ इसी तरह की बात Ghulam Nabi Azad ने भी शुरू कर दी है। अब वो खुलकर सामने आ गए हैं। उन्होंने पहले दबी जुबान से कहा था कि कांग्रेस में नेतृत्व चेंज होना चाहिए, कांग्रेस में बदलाव की जरूरत है, और 23 लोगों ने जो कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को चिट्ठी लिखी थी उसमें Ghulam Nabi Azad के नाम आने के बाद ऐसे ही चर्चा तेज हो गई थी कि Ghulam Nabi Azad जो कांग्रेस के गांधी नेहरू परिवार के भक्त माने जाते हैं, आखिरकार इनके खिलाफ क्यों हो गए, ये बात चर्चा हो रही थी। इसी बीच Ghulam Nabi Azad ने खुलकर गांधी नेहरू परिवार के खिलाफ आवाज उठाना शुरू कर दिया। उन्होंने इस बार जो कहा है उससे कांग्रेस के अंदर खलबली मची हुई है, हड़कंप मचा हुआ है। Ghulam Nabi Azad ने कहा है कि अगर कांग्रेस का कोई प्रेसिडेंट या कोई अधिकारी, ऑफिस बेयरर नॉमिनेट किया जाता है तो कांग्रेस की स्थिति खराब हो जाएगी। नॉमिनेट किया जाने का मतलब है कि अगर कांग्रेस का अध्यक्ष थोपा जाता है तो उसके बाद कांग्रेस बिखर जाएगी, टूट जाएगी, इतना कमजोर हो जाएगी कि उसके बाद अगले 50 सालों तक कांग्रेस उभर के सामने नहीं आ सकती है और अगले 50 सालों तक कांग्रेस विपक्ष में बैठने के लायक ही रहेगी। ये स्थिति आ गई है। और Ghulam Nabi Azad ने कहा है कि ब्लॉक और डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट से लेकर कांग्रेस के प्रेसिडेंट तक का चुनाव होना चाहिए, इसके लिए एक ट्रांसपेरेंट व्यवस्था होनी चाहिए। ये बात फिर से उन्होंने दोहराई है। चिट्ठी में तो ये बात कही ही गई थी, ये बात उन्होंने फिर से दोहराई है जब Ghulam Nabi Azad को कांग्रेस से बाहर निकालने की बात उठ रही है कांग्रेस के अंदर। कांग्रेस के कई नेता जो नेहरू परिवार के साथ स्वामी भक्ति रखते हैं, कई नेता जो सोनिया और राहुल गांधी के वफादार हैं, उनका कहना है कि Ghulam Nabi Azad को सबसे पहले बाहर का रास्ता दिखाना चाहिए। और ये आज़ाद भी समझ रहे हैं कि कांग्रेस में अब उनके लिए जगह नहीं है, इसलिए उन्होंने भी तैयारी शुरू कर दी है। और इस बीच उन्होंने एक बड़ा बयान दिया जिसमें उन्होंने डायरेक्ट राहुल गांधी के ऊपर हमला किया है। ये पहले परोक्ष रूप से बातें कही जा रही थी, लेकिन इस बार उन्होंने कहा कि कांग्रेस अभी सबसे खराब दौर से गुजर रही है और अगर कांग्रेस को कोई नॉमिनेटेड प्रेसिडेंट मिलता है तो ऐसी स्थिति में कांग्रेस बिखर के रह जाएगी, सबसे खराब दौर से गुजरने लगेगी और अगले 50 सालों तक कांग्रेस सत्ता में नहीं आ पाएगी। उन्होंने कहा है कि प्रेसिडेंट का जो चुनाव होना चाहिए वो CWC के चुनाव के बाद होना चाहिए, पहले Congress Working Committee का चुनाव होना चाहिए, क्योंकि Congress Working Committee में भी ऐसे लोग आ गए हैं जिनकी उपयोगिता नहीं है। सालों से इसमें असामान्य तरीके से कांग्रेस के किसी भी राहुल गांधी या सोनिया गांधी के नज़दीकी व्यक्ति को CWC में डाल दिया जाता है, उनका इनवाइटी बना दिया जाता है, परमानेंट इनवाइटी बना दिया जाता है और स्पेशल इन्विटेशन भी उन्हीं लोगों को दी जाती है जो इन लोगों के करीबी होते हैं। इसके कारण जो Ghulam Nabi Azad, Anand Sharma, कपिल सिब्बल, इन लोगों ने जो आवाज़ उठाई थी नेतृत्व को लेकर, उसको बेइज्जती का सामना इन लोगों को तभी करना पड़ा जब CWC की बैठक में वो लोग मौजूद थे जो सिर्फ सोनिया गांधी और राहुल गांधी के कारण राजनीति कर रहे हैं। उनके अपनी औकात दो कौड़ी की नहीं है, इसलिए इन लोगों को ये झेलना पड़ा। और यही बात अब वे उठा रहे हैं कि सबसे पहले CWC का चुनाव हो, उसके बाद AICC का, ऑल इंडिया Congress कमेटी का भी चुनाव हो, और ये चुनाव नीचे के यानी ब्लॉक लेवल से लेकर डिस्ट्रिक्ट लेवल, स्टेट लेवल और तब केंद्र में चुनाव होना चाहिए। ये सारी स्थिति उन्होंने स्पष्ट कर दी, जो ये दिखाता है कि राहुल गांधी को अब अध्यक्ष बनाने से पहले 100 बार सोचना चाहिए, क्योंकि राहुल गांधी अध्यक्ष बनने के लिए अब उनको चुनाव लड़ना पड़ेगा और चुनाव लड़ने के समय ये देखना पड़ेगा कि उनके समर्थन में कितने लोग हैं। अगर वो चुनाव लड़ते हैं तो उनके विरोध में भी कुछ लोग आएंगे और अगर विरोध में आएंगे तो फिर कांग्रेस बिखर जाएगी, टूट जाएगी। ऐसी संभावना कांग्रेस के ही एक बड़े नेता भी पहले लगा चुके हैं। मुंबई कांग्रेस के पूर्व चीफ संजय निरुपम, जो महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के समय ही कांग्रेस से खटपट हो गई थी उनकी, और वो शिवसेना के साथ गठबंधन को लेकर भी अलग राय रखते थे, उन्होंने उस समय भी, भी आरोप लगाया था कि कांग्रेस में राहुल गांधी के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी हो रही है। वो राहुल गांधी के नज़दीकी लोगों में गिने जाते हैं संजय निरुपम, लेकिन उस समय उन्हें कांग्रेस से सस्पेंड इसलिए कर दिया गया था क्योंकि चुनाव के वक्त वो उन्होंने भी कुछ आरोप लगाए थे टिकट बंटवारे को लेके। उसके बाद जब चुनाव खत्म हो गया चुनाव का रिजल्ट आ गया तो उस समय भी महाराष्ट्र में शिवसेना और कांग्रेस की जो गठबंधन होने वाली थी उसको लेकर भी उन्होंने विरोध दर्ज किया था, इसलिए वो पार्टी में अलग थलग पड़ गए थे। फिर संजय निरुपम ने यही बात बोली है कि अगर कांग्रेस में अध्यक्ष पद का चुनाव होता है तो कांग्रेस पार्टी टूट जाएगी। उन्होंने ये बताया है, ये संभावना उसकी नहीं है, ये लगभग ये तय है कि अगर कांग्रेस में चुनाव होता है तो राहुल गांधी खड़े होंगे, और राहुल गांधी अगर नहीं खड़े होते हैं तो गांधी परिवार का कोई दूसरा सदस्य खड़ा होगा। ऐसी स्थिति में वो जीत तो जाएंगे। संजय निरुपम ने भी ये बात कही है कि वो जीत जाएंगे, ऐसा नहीं है कि राहुल गांधी कांग्रेस के अध्यक्ष पद का चुनाव नहीं जीत सकते। उनको CWC से लेके AICC और प्रदेश कांग्रेस में भी इतने वोट हैं, उनकी लोकप्रियता इतनी है कि वो चुनाव जीत जाएंगे। लेकिन उनके जीतने से कुछ नहीं होता है। अगर वो जीत भी जाते हैं तो कांग्रेस में एक महाफूट होगा, कांग्रेस विभाजित हो जाएगी। ऐसी स्थिति, ऐसी संभावना संजय निरुपम ने भी जताई है और यही स्थिति अब देखने को मिल रही है। Ghulam Nabi Azad अब खुलकर राहुल गांधी का विरोध करने लगे हैं और उनके साथ अलग-अलग प्रदेश के नेता हैं। महाराष्ट्र लेके केरल तक सारे स्टेट में Ghulam Nabi Azad के इस अभियान के समर्थन में कुछ नेता हैं, क्योंकि जिस दिन से ये 23 लीडर ने, 23 वरिष्ठ नेताओं ने, कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं ने सोनिया गांधी को नेतृत्व परिवर्तन के लिए और साथ में कांग्रेस के सुधार के लिए जो चिट्ठी लिखी, उसके बाद ये सारे लोग अलग-थलग पड़ गए हैं। केरल में शशि थरूर के खिलाफ भी कांग्रेस के एक नेता ने उनको एक तरह से गेस्ट लीडर बता दिया कि ये ऐसे नेता हैं जो कांग्रेस में आए और इनको गांधी परिवार की लोकप्रियता का फायदा मिला। शशि थरूर के ऊपर जिस तरह से हमला उन्होंने किया, उसके बाद ये माना जा सकता है कि हर स्टेट में जो लोग चिट्ठी लिखने वाले हैं उनके खिलाफ कांग्रेस के वो लोग हमला कर रहे हैं जो सोनिया गांधी और राहुल गांधी के प्रति अपनी वफादारी दिखाना चाहते हैं। जैसे उत्तर प्रदेश में जितिन प्रसाद के खिलाफ ऐसी ही बात की गई, कपिल सिब्बल के खिलाफ ऐसी बात की गई, पंजाब में भी मनीष तिवारी के खिलाफ कैप्टन अमरिंदर सिंह ने बोला, उसी तरह से महाराष्ट्र में मुकुल वासनिक, उसके साथ साथ जो पृथ्वीराज चौहान और साथ में मिलिंद देवड़ा, ये तीन नेता जो महाराष्ट्र के थे उनके खिलाफ सुनील केदार ने फतवा जारी कर दिया कि उनको सड़क पर नहीं उतरने दिया जाएगा। अब शशि थरूर के खिलाफ भी बोला गया है। इस तरह से जो भी स्टेट में ये नेता हैं जिन्होंने सोनिया गांधी को चिट्ठी लिखी थी, उनका अपने अपने स्तर पर जो कांग्रेस के राहुल गांधी और सोनिया गांधी के कैंप के नेता हैं वो उनके ऊपर हमला कर रहे हैं। भले ही सोनिया गांधी थोड़ा डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है, वो दिखावा कर रही है कि राहुल गांधी अगर शुरुआत नहीं करते हैं, पहल नहीं करते हैं, उनसे गुस्साए हुए हैं नेता, तो हम ही पहल कर लेते हैं, क्योंकि आखिरकार राहुल गांधी को ही उन्हें कांग्रेस की कमान सौंपनी है। तो ऐसी स्थिति में सोनिया गांधी पहल कर रही हैं, वो बात कर रही हैं अलग-अलग नेताओं से, लेकिन डैमेज कंट्रोल की उनकी नीति हर तरह से नाकाम होती दिखाई पड़ रही है, क्योंकि Ghulam Nabi Azad से जब उन्होंने बात की थी उसके बाद भी Ghulam Nabi Azad ने जो स्टेटमेंट जारी किया, जो बयान दिया है मीडिया में, वो इस ओर इशारा करता है कि अब वो इस मूड में हैं कि कांग्रेस के अंदर बिखराव करवाकर ही छोड़ेंगे। कपिल सिब्बल, मनीष तिवारी, Anand Sharma, ये सारे नेता अपने अपने स्टेट में कांग्रेस के प्रदेश कमेटियों के साथ बातचीत कर रहे हैं, बागी गुट के नेताओं के साथ मेलजोल हो रही है। वो इंतजार कर रहे हैं कि जब संसद का सत्र शुरू होगा और उस समय राज्यसभा में और लोकसभा में दो अलग-अलग जगहों पे जो कांग्रेस के लीडर हैं, एक दूसरे का विरोधी हैं, वो अपनी स्थिति कैसे स्पष्ट करते हैं। अधीर रंजन चौधरी जो लोकसभा में कांग्रेस के नेता हैं, उन्होंने राज्यसभा में जो कांग्रेस के नेता हैं Ghulam Nabi Azad, उनके ऊपर हमला किया था, उन्हें भला बुरा बोला था। यहां तक कि कांग्रेस के दूसरे नेताओं ने भी Ghulam Nabi Azad और कपिल सिब्बल के ऊपर छींटाकशी की थी, उनको बदनाम करने की कोशिश की थी। लेकिन अब जब सत्र की शुरुआत होगी तो राज्यसभा में Ghulam Nabi Azad स्ट्रेटजी तय करेंगे या फिर राहुल गांधी के समर्थन वाले नेता स्ट्रेटजी तय करेंगे। अब यह भी देखना होगा कि खड़गे को जो लोकसभा से अब राज्यसभा में भेजा गया है, लोकसभा का चुनाव हारने के बाद इस बार राज्यसभा में उनको भेजा गया है, जो लोकसभा के पहले कांग्रेस के नेता थे, अब वहां पर जाके Ghulam Nabi Azad को चैलेंज करते हैं। वो सोनिया गांधी, राहुल गांधी के इशारे पर अब Ghulam Nabi Azad की स्ट्रेटजी को चैलेंज करते हैं। वहां पर जो राज्यसभा में डिप्टी लीडर हैं कांग्रेस के, ये Anand Sharma, उनको चैलेंज करते हैं। अगर ये सत्र के दौरान कुछ चिल्लपो हुआ, दोनों गुटों के बीच टकराव हुआ, तो उसके बाद एक तरह से संसद में जो लोकसभा और राज्यसभा में कांग्रेस के नेता हैं वो भी दो गुटों में बंट जाएंगे और आगे कांग्रेस में एक महाफूट विभाजन होगा जो अलग-अलग प्रदेशों में इसका आधार बनेगा। और कांग्रेस मुक्त भारत का सपना जो भारतीय जनता पार्टी का है, वो सपना कांग्रेस मुक्त का मतलब तृणमूल कांग्रेस और एनसीपी से नहीं है। कांग्रेस मुक्त का मतलब गांधी नेहरू परिवार के कांग्रेस से मुक्ति की है। जो विचार, जो परंपरा चल रही है, जो एक परिवार का वर्चस्व कांग्रेस के ऊपर है, उससे मुक्ति का सपना भारतीय जनता पार्टी ने देखा है। और लगता है कि कांग्रेस में जिस तरह से बगावत हो रही है, वो अब एक बड़े विभाजन के बाद गांधी नेहरू परिवार का, यानी सोनिया, राहुल और प्रियंका गांधी की कांग्रेस दो कौड़ी की रह जाएगी। इनमें वही नेता रहेंगे जो मुखिया का, पंचायत का चुनाव जीतने के लायक भी नहीं है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।